गुजारा हो जाता है, इतने ही बहुत है दोस्तों, और क्या। बाकी आपको तो पता है कि ये सब करना कितना मुश्किल होता है, वो तो मैं ये गाड़ी भी नहीं ले पाता। सो हाय एवरीवन, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे एक और न्यू ब्लॉग में। तो कैसे आप सब लोग, I hope कि आप सब लोग ठीक होंगे। सो दोस्तों, आज मैं आपको मेरा नया घर का नज़ारा दिखाने वाला हूँ। इससे पहले वीडियो में मैंने आपको पुराना घर दिखा दिया था, तो आज मैं आपको मेरा naya ghar दिखाऊंगा। और मेरा नया घर में अभी बहुत सा काम बाकी है, लेकिन फिर भी मैं आपको दिखाऊंगा, एक एक रूम दिखाऊंगा और लास्ट में, सबसे लास्ट में मैं अपना स्टूडियो दिखाऊंगा। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं और हमारा घर का नज़ारा दिखाते हैं कि कैसा है मेरा घर। तो चलिए, ये ये है मेन गेट, यहाँ से अंदर जाने का, और ये सेकंड गेट है, यहाँ से ये भी अंदर जाने का है। लेकिन ये मैंने इसलिए बनवाया था कि ये मैं डायरेक्ट यहाँ से मेरे स्टूडियो में अंदर चला जाऊँ, यहाँ से कोई भी आया तो मैं डायरेक्ट यहाँ से अपने स्टूडियो में ले जा सकता हूँ। तो ये देखिए, ये मेरा फर्स्ट गेट है। और यहाँ पे देखिए टाइगर खेल रहा है अभी, ये देखिए, ये देखिए है मेरा फर्स्ट हॉल, जो अभी कंप्लीट नहीं है, इसमें अभी पेंट नहीं करवाया हूँ मैंने। ये देखिए, अभी मैंने पेंट नहीं करवाया हूँ, काम बहुत बाकी है अभी। ये देखिए, और ये बाथरूम का सामान रखा हुआ है यहाँ पे, ये देखिए, ये सीट वगैरह रखी है, अभी सामान बाकी है, अभी काम बाकी है बाथरूम का, तो उसको अभी पूरा करवाना है। और ये दीवान रखी है मेरे घर की, और ये यहाँ पे ये देखिए आईने रखे। और चलिए हमारे किचन, और दोस्तों मेरा किचन भी <laughs> आप देखोगे तो बोलोगे कैसा रहता है आरसी। ये देखिए ये है हमारा किचन, यहाँ पे खाना बनाते हैं हम लोग। यह है किचन, और ये हमारी फ्रिज है, और ये टीवी रखी है हमारी, बहुत पुरानी टीवी है हमारी। और ये है इधर पीछे का काम बाकी है, देखिए ये है पीछे का रूम, अभी इसमें भी काम बाकी है, अभी ईंट की जुड़ाई हुई है, स्लिप डलवाया हूँ मैंने, ये देखिए। और यहाँ पे गाय बांधते हम लोग, हमारे घर दो गाय हैं, यहाँ बांधते हम लोग गाय। अभी यहाँ फ़िलहाल अभी, और यहाँ बनेगा हमारा किचन, नया किचन यहाँ बनेगा। अभी पैसे है नहीं है तो इसके वजह से अभी किचन नहीं बनवाए हैं, तो यहाँ बनेगा हमारा किचन। और ये हमें अभी फ़िलहाल अभी यहाँ गाय बांधते हैं, क्योंकि अभी कंप्लीट नहीं हुआ इसलिए अभी गाय बांधते हैं हम लोग। तो यहाँ बांधते हैं हमारी गाय। तो और और ये यहाँ पे अभी पैक हो जाएगा, यहाँ पे ये गेट नहीं है, यहाँ पे पैक हो जाएगा। और दोस्तों मैंने आपको मेरा पूजा का कमरा दिखाया नहीं हूँ। और दोस्तों यहाँ से मेरा स्टूडियो जाते हैं हम, यहाँ से अंदर से मेरा स्टूडियो है, मैं अभी लास्ट में दिखाऊंगा आपको। और ये यहाँ पे हम यहाँ पूजा करते हैं, और ये मेरे कपड़े टंगे हैं। और चलिए और चलते हैं पीछे, मैं आपको बाथरूम वगैरह दिखाता हूँ। और ये गेट दिखाया था मैंने आपको, ये वो गेट है।
तो अभी स्टूडियो का नज़ारा मैं आपको बाद में दिखाऊंगा, तो चलिए पीछे चलते हैं। और ये अभी इधर भी पूरा सामान रखा हुआ है, अभी कपड़े वपड़े रखे हैं। और ये देखिए पीछे का नज़ारा, अभी इधर का भी काम हुआ नहीं है, सीढ़ी बन चुकी है ऊपर जाने के लिए। इधर साइड नहाने का है और इधर साइड बाथरूम है जो बनेगा, अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, बाकी सामान रखा हुआ है, इसको बनवाएंगे बाद में। चलो हम ऊपर चलते हैं अभी, फिर ऊपर का नज़ारा दिखाते हैं आपको। ये मेरे घर का ऊपर का नज़ारा है। और ये देखिए मेरी दीदी बैठी है। और ये हमारा खेत का मका है जो हुआ था अभी। तो हमारी दीदी अभी मका को वो कर रही है क्योंकि मौसम लग रहा है, ये देखिए पानी आने का मौसम लग रहा है, इसलिए अभी दीदी कर रही है, समेट रही है उसको मक्के को कि पानी में गीला ना हो जाए करके। और इधर मम्मी भी है, ये देखिए ऊपर हवा चल रही है। तो अभी मेरी बहन जा रही है नीचे, नीचे चली गई है वो, क्योंकि अभी टाइम कितना हो गया मम्मी पता नहीं टाइम कितना हो गया, दूसरे मोबाइल में देखता हूँ टाइम कितना हुआ है। चार बज गए हैं, मतलब चाय पीने का समय हो गया है। तो अभी दीदी गई है टोस्ट लाने के लिए और बिस्कुट लाने के लिए कि हम अभी चाय बनाएंगे और चाय के साथ खाएंगे। तो अभी दीदी गई है दुकान, वहाँ से लेके आती, फिर हम लोग खाते, चाय पीते, बिस्कुट खाते। ये देखिए ये हमारे ऊपर का घर के ऊपर से नज़ारा दिखता है। और इधर सामने में आंगनबाड़ी है और स्कूल है और उसी के पीछे हमारा घर है। ये देखिए, और वो दीदी जा रही है मेरी, वो देखिए। तो अभी दीदी जा रही है, फिर हम चाय आय पीते। और ये अभी देखिए मेरा घर का नज़ारा ऊपर का। और सॉरी गाइस, यहाँ हवा चल रही होगी तो थोड़ी सी सरसराहट आ रही होगी, तो इग्नोर करिएगा। देखिए कैसा नज़ारा दिखता है। और इसी पहाड़ी के पीछे साइड में छिंदवाड़ा है, मैंने बताया होगा। वो पहाड़ी जो दिख रही है ना आपको पीछे, वो पहाड़ी के पीछे छिंदवाड़ा है। वहीं से बहुत अच्छा नज़ारा दिखता है, देखिए। तो चलिए अब हम चलते हैं नीचे। और मम्मी अभी मक्का वो कर रही है, समेट रही है, देखिए। हाँ मम्मी। तो गाइस मम्मी गुस्सा हो रही है कि मैं वीडियो बना रहा हूँ और मक्का नहीं समेट रहा हूँ, इसलिए मम्मी गुस्सा हो रही है। और अभी ये देख रहे हो ना, ये बोरी, ये पूरी बोरी मेरे को नीचे पहुँचाना अभी, तो मैं अभी लेके जाऊँगा। तो ये देखिए अभी मक्का है, हमारे खेत का मक्का। ये देखिए ये हमारे खेत का मक्का है, अच्छा हुआ है इस बार तो। चलिए अब नीचे चलते हैं, फिर मैं आपको अपना स्टूडियो दिखाता हूँ जो मैंने बोला था कि लास्ट में दिखाऊंगा। तो चलिए नीचे चलते हैं और फिर मैं आपको दिखाता हूँ मेरा स्टूडियो। चलिए नीचे चलते हैं फटाफट।
फिर मैं आपको दिखाता हूँ अपना स्टूडियो। तो गाइस अभी बहुत काम रह गया है मेरे घर में, तो मैं करवाऊँगा अभी बाद में, उसको धीरे से काम करवाऊँगा। तो चलिए हम आ गए घर के अंदर और मैं आपको दिखाता हूँ मेरा स्टूडियो, जो इधर ये दीवार के पीछे साइड में है मेरा स्टूडियो। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये हम जा रहे हैं अभी अपने स्टूडियो में। ये देखिए ये मेरा रूम है, यहाँ पे बैग वगैरह रखे हैं। और ये मेरा कूलर है, एसी। ये मेरी सबसे अच्छी एसी है, मेरे रूम में यही एक एसी है। और ये मेरा पलंग है, बेड जहाँ मैं सोता हूँ। और ये देखिए मेरा स्टूडियो सेटअप बहुत ही अच्छा दिख रहा है अभी तो। ये बाकी ये वाला तो मैंने अभी नया बुलवाया हूँ, लगाया हूँ डेकोरेट के लिए मेरा। और अभी ये देखिए मेरा स्टूडियो, और ये मेरा ये पियानो रखा है, ये देखिए पियानो अभी बंद है, बाकी मैंने लाइटिंग चालू करके रखा हूँ। और नाइट में बहुत अच्छा लगता है, मैं आपको दिखाता हूँ बंद करके लाइट में लाइट। ये देखिए ये मेरा स्टूडियो सेटअप है पूरा, ये देखिए काफ़ी अच्छा है। ये बहुत सा काम है मेरे स्टूडियो का रह गया है, तो मैं भी बाद में करवाऊँगा। और मैं आपको बता था कि यहाँ से ये है गेट, डायरेक्ट यहाँ से बाहर जाने का। वो देखो टाइगर खड़ा है, देख रहा है। तो यहाँ से ये बाहर जाने का ये मेरा रूम है, और यहाँ से डायरेक्ट बाहर जाने का है। ये देखिए टाइगर इधर आओ, जल्दी जरा जल्दी आ, ले आजा बेटी, आजा आजा बेटी आजा। तो गाइस मैं जैसे ही इसको बुलाता हूँ तो वो जाता नहीं है, और जैसे ही मैंने ये बेल्ट निकाला कि चलो अपन घूमने के लिए चलते हैं, तो वैसे ही आ जाता है। ये देखो ये आ गया। चले टाइगर इधर आ, वो देख वो कौन है, देख वो देख, अरे इधर इधर ले चल अपन घूमने चलेंगे, जल्दी आ जल्दी आ। ये देखिए आ गया ये अपना टाइगर। गाइस यही मेरा लाइफ स्टाइल है और मैं ऐसे ही रहता हूँ मेरे घर में। और मैंने आपको दिखा दिया हूँ कि मेरा घर कैसा है। तो गाइस ऐसे ही है मेरा घर, क्योंकि अभी इनकम आ नहीं रही है कहीं से, तो यूट्यूब में भी आती है तो थोड़ी बहुत आती है, तो उसमें भी पूरा नहीं हो पाता है, तो इसलिए धीरे धीरे काम होता है। तो अभी जैसा भी है ठीक है, गुजारा हो जाता है, इतना ही बहुत है दोस्तों, और क्या। बाकी आपको तो पता है कि ये सब करना कितना मुश्किल होता है। वो तो मैं ये गाड़ी भी नहीं ले पाता, मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मैं कभी गाड़ी लूँगा करके, लेकिन आज गाड़ी है, खड़ी है। ये देखिए, मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं गाड़ी लूँगा करके, लेकिन फिर भी गाड़ी खड़ी है। मेरी फ़र्स्ट पेमेंट आई थी यूट्यूब की, तब मैंने ख़रीदा था। तो ये है मेरी गाड़ी, जो मेरा first channel D J R C production था, उसमें जो मेरा पेमेंट आया था तब मैंने ये गाड़ी ख़रीदा था।
सो दोस्तों बस मेरी ऐसी ही लाइफ है, मैं ऐसे ही रहता हूँ। तो अगर आपको अच्छा लगे तो कम से कम एक लाइक कर देना और वीडियो को शेयर कर देना अपने दोस्तों के पास कि आरसी भाई कैसे रहते हैं, कैसा उसका घर है। तो ये देखिए ऐसे ही मेरा घर है, मैं ऐसे ही रहता हूँ, मैंने आपको पूरा दिखा दिया हूँ। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे तो सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को भी ऑल पर जाके सेट कर दो ताकि मेरी नई नई वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।